Welcome back friends. तो इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास Method के बारे में। तो अब हम यहाँ पर सबसे पहले डॉग डॉट कम्युनिकेशन को प्रिंट करते हैं। सेम अब ये है डॉग वन, ये है डॉग टू। तो इन्हें रन करने पर, ठीक है, तीनों की वैल्यू मतलब सेम आई, क्योंकि यहाँ पर हमने कम्युनिकेशन की वैल्यू बार्क सेट की हुई है। अब हम अगर इसमें थोड़ा सा अपडेट करें, like dog one dot communication equals to bark one, ठीक है, अब दोबारा से प्रिंट करते हैं, ठीक है, तो डॉग वन की बार्क वन हो गई और बाकियों की बार्क ही है। सेम अगर इसकी जगह मैं क्लास से इसे कॉल करूं, क्योंकि ये जो एट्रीब्यूट है हमारा क्लास एट्रीब्यूट है, क्योंकि क्लास लेवल पर डिफाइंड है, तो मैं इसे क्लास से कॉल करने के बाद अगर इसकी वैल्यू चेंज करता हूँ तो देखिए वो तीनों में ही चेंज हो गई, क्योंकि वही है कि अगर हमने इसे क्लास लेवल पर ही चेंज करें तो ये सभी ऑब्जेक्ट के लिए फिर सेम ही होगा। तो मतलब अगर हमें ऑब्जेक्ट वाइज चेंज करना है तो हम ऑब्जेक्ट वाइज कॉल करेंगे, बट अगर हमें पूरी क्लास के लिए चेंज करना है तो पूरी क्लास के लिए ही चेंज कर देंगे। तो सेम ये जो मेथड्स लिखे हैं क्लास के अंदर, तो देखिए बाय डिफ़ॉल्ट ये इंस्टेंस Method है, क्योंकि इसका जो फर्स्ट पैरामीटर है वो एक इंस्टेंस है। तो सेम अगर मुझे कोई क्लास Method लिखना है तब कैसे लिखेंगे, तो let's say def करते हैं सबसे पहले अपडेट कम्युनिकेशन लिख देते हैं इसका नाम। तो यहाँ पर भी देखिए बाय डिफ़ॉल्ट ये जो Method है क्लास के अंदर, ये फर्स्ट अपना जो पैरामीटर है वो एक इंस्टेंस लेता है, तो इसलिए ये एक इंस्टेंस Method है। बट अब हमें इसे क्लास Method बनाना है, तो मतलब जो इसकी जो डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी है हमें उसे अपडेट करना है। जब भी हम किसी फंक्शन की डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी अपडेट करते हैं तो हमें डेकोरेटर यूज़ करना होता है। तो वही है, अब यहाँ पर इसकी डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी ये है कि फर्स्ट पैरामीटर ये इंस्टेंस लेगा, तो हमें ये अपडेट करनी है। तो इस बार हम डेकोरेटर यूज़ करेंगे क्लास Method. तो क्लास Method से ये जो फर्स्ट पैरामीटर पहले ऑब्जेक्ट था या इंस्टेंस था, अब ये क्लास है। जैसे अगर मैं इस पर माउस रखता हूँ तो ये बोल रहा है कि यूजली जो फर्स्ट पैरामीटर का नाम होता है क्लास Method में वो सी एल एस होता है, तो इसे रिप्लेस कर दो सी एल एस से, ठीक है, कर देते हैं। तो यहाँ पर मतलब बाय डिफॉल्ट पहले ऑब्जेक्ट आता है, बट हमें अगर क्लास चाहिए तो हम क्लास Method डेकोरेटर यूज़ करेंगे। तो अब अगर हम इसमें कर दें, तो अगर मैं सी एल एस डॉट करूँ, ठीक है, तो ये जो हमारा जो क्लास एट्रीब्यूट है यही बस शो हो रहा है, बाकी हमने जो ये ऑब्जेक्ट के लेवल पर बनाए थे ये शो नहीं हो रहे, डॉग नेम या कुछ ऐसा नहीं आ रहा, और कम्युनिकेशन आ रहा है, क्योंकि वही है कि अगर हम क्लास लेवल से कॉल कर रहे हैं तो वो क्लास वाला ही एट्रीब्यूट दिखाएगा ना। तो यहाँ पर अब हम इसे अपडेट कर देते हैं, इसका कर देते हैं बार्क वन, ठीक है, अब इसको कॉल करते हैं पहले अपडेट कम्युनिकेशन को। तो वही है कि यहाँ पर हम क्या देख रहे थे कि हमें अगर पूरे क्लास लेवल पर चेंज करना होता है तो हम क्लास से कॉल करते हैं, ठीक है। तो वही सेम चीज़ है। तो यहाँ पर भी हम क्लास से ही कॉल करेंगे, डॉग डॉट अपडेट कम्युनिकेशन। और इसका फर्स्ट पैरामीटर जैसे हमने बताया कि क्लास है, तो हम अगर क्लास से कॉल कर रहे हैं तो हमें फर्स्ट पैरामीटर पास करने की नीड नहीं है। जैसे हम यहाँ पर ऑब्जेक्ट से अगर इन्हें कॉल करते थे तो हमें ऑब्जेक्ट डालने की नीड नहीं होती थी ना, तो सेम वही है। अब हमें मतलब इसकी नीड नहीं है। सेम अब दोबारा वही प्रिंट करा देते हैं तीनों चीज़ें। अब इसे रन करके देखते हैं, ठीक है। तो वैल्यू अपडेट हो गई। तो इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम इनहेरिटेंस देखेंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।